गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हिंदी में आप पाठ दस अपना गांव पढ़ेंगे। प्रकृति के सौंदर्य को अपने भीतर समेटने वाले गांव शहरी लोगों को लुभाते हैं। हरे भरे खेत, कल कल करके बहती नदियां, पेड़ों की डालियों में झूला झूलते बच्चे, सरल जीवन ऐसा शहरों में कहाँ। शहरी क्षेत्र का बालक निखिल गांव की सुंदरता देखकर क्या कहता है, आओ पढ़ें। निखिल के पिता शहर में प्राध्यापक थे। उसके चाचा गांव में रहते थे। एक बार वह अपने पिताजी के साथ उनके गांव आया। उनकी गाड़ी एक छोटे से स्टेशन पर रुकी। वहां उसके चाचा जी उनकी प्रतीक्षा कर रहे थे। वे सब तांगे से घर की ओर चल दिए। वाह, मिट्टी की सौंधी सुगंध अच्छी लग रही है। थोड़ी देर बाद ही गांव के घर दिखाई देने लगे। पिताजी ने एक इमारत की ओर संकेत करते हुए बताया, यह खरीद भंडार है। यहाँ अपना अनाज बेचकर किसान उचित कीमत पाते हैं। यहाँ से अनाज पहले सरकारी गोदाम में पहुँचाया जाता है और वहाँ से यह उचित दर की दुकानों पर जाता है, जहाँ से हम राशन के रूप में इसे प्राप्त करते हैं। गांव की सुंदरता देखते हुए वे घर पहुंच गए। घर के आंगन का फर्श कच्चा था, लेकिन सफाई से लीपा गया था। चाची जी और उनके बेटे हरदेव ने पिताजी के पांव छूकर उनका अभिवादन किया। चाची जी ने उन्हें स्वादिष्ट छाछ पिलाई। छाछ पीकर निखिल हरदेव के साथ नहाने चला गया। हुर्रे, मजा आ रहा है। ठंडे पानी से नहाकर निखिल को ताजगी का अनुभव हुआ। फिर हरदेव निखिल को अपने खेत पर ले गया। वहां छोटी छोटी क्यारियों में भिंडी, करेले, टमाटर के पौधे लगे थे। लौकी की बेल पेड़ से लिपटी थी। निखिल ने नींबू के पेड़ का पत्ता तोड़कर सूंघा। उसमें से नींबू की सुगंध आ रही थी। क्यारियां देखकर उसने पूछा, भैया, हमारे घर के पीछे खाली पड़ी जगह में क्या हम सब्जियां उगा सकते हैं? हाँ हाँ, क्यों नहीं। वे आगे बढ़े। हरदेव ने बताया, आजकल बीज बोने का मौसम है, इसलिए किसान व्यस्त हैं। उधर धान के खेतों में धान के छोटे छोटे पौधे लगे हैं। जब ये थोड़े बड़े हो जाएंगे तो वे इन्हें फैलाकर पूरे खेत में लगा देंगे। वह देखो, किसान ट्रैक्टर और हल से खेत जोत रहे हैं। वे बातें करते करते बस्ती की तरफ आ गए।
हाँ, आसपास के गांवों के छात्र भी यहाँ पढ़ने आते हैं। अरे, वह आपका विद्यालय है? लौटते समय निखिल ने पशुशाला देखी। उसमें कुछ गाय भैंसें बंधी थी। घर के बाजू में बना गोबर गैस संयंत्र दिखाते हुए हरदेव बोला, इस संयंत्र में गोबर गैस बनती है। इस गैस के इस्तेमाल से अब रसोई में धुआँ नहीं होता, मक्खी मच्छर भी नहीं होते। तभी चाचा जी ने आकर कहा, जल्दी आओ, तुम्हारी चाची जी ने खाना तैयार कर दिया है। दोनों हाथ धोकर रसोई घर में चले गए। चाची जी ने खाना परोसा। खाने के साथ घर में बना मक्खन खाकर निखिल फूला न समाया। कितना प्यारा है गांव। तो देखा बच्चों, इस कहानी को सुनकर कितना मजा आया। तो चलिए अब मैं आपको आपका गृह कार्य दे देती हूँ। सबसे पहले छिहत्तर पेज पर आपको शब्दार्थ और श्रुतलेख अपनी कॉपी में करना है। मौखिक प्रश्न और लिखित प्रश्न ये भी कॉपी में करेंगे। फिर सतहत्तर पेज पर सही उत्तर पर सही का निशान और भाषा से ये भी आप अपनी कॉपी में करेंगे। फिर अठहत्तर पेज पर स्त्रीलिंग शब्दों के बहुवचन लिखो। सही विशेषण शब्द छांटकर नीचे दिए गए वाक्यों को पूरा करो। ये सारी चीज़ें भी कॉपी में करेंगे। और उन्यासी पेज पर उदाहरण के अनुसार सही शब्द लिखकर प्रत्येक वाक्य पूरे करो और इन वाक्यों को पढ़ो और क्रिया विशेषण शब्दों के नीचे रेखा खींचो। ये सारी चीज़ें आप अपनी कॉपी में करेंगे। धन्यवाद।